आइए दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं आपको चैप्टर नंबर 8 और चैप्टर नंबर 9 के important questions which are most important for your board exam. आप लोग जानते ही हैं कि ऑलरेडी हमने चैप्टर नंबर 1 से लेकर के चैप्टर नंबर 7 तक के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोगों के साथ में डिस्कस किए हैं पिछले वाले videos में। अगर आप में से किसी ने भी पिछले वाले videos नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसको देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत हेल्प करेगा आपको board Exam के लिए। और याद रखिए, अगर आप उन videos को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके डायरेक्टली उन videos तक पहुंच सकते हैं। ठीक है, तो चलो आज के क्लास को स्टार्ट करेंगे, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि मैं यहां पर केवल सेलेक्टेड क्वेश्चंस ही यहां पर मैं आपको बताता हूं, आपको ज़्यादा कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि board Exam बहुत करीब है, हमें तैयारी पूरी करनी है, लेकिन हमें पूरा कोर्स नहीं पढ़ना है। जो इंपॉर्टेंट है board Exam में आ सकता है, हम केवल वही टॉपिक्स पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आज हम केवल आपको ये बताने वाले हैं कि चैप्टर नंबर 8 और चैप्टर नंबर 9 में कौन-कौन से टॉपिक हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके board Exam के लिए। आप किसी भी board से हो, बिहार board से हो, यूपी board से हो, राजस्थान board से हो, किसी भी board से हैं, आपके लिए ये क्वेश्चंस उतने ही फायदेमंद साबित होंगे। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम सबसे पहले चैप्टर नंबर 8 के क्वेश्चंस बताने वाले हैं। दो तीन क्वेश्चन आपको चैप्टर नंबर 8 में तैयार कर लेने हैं, ज्यादा कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं आपको बताता हूं चैप्टर नंबर 8 में आपको क्या तैयार करना है। वैद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत। आपका जो वैद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत है मैक्सवेल ने दिया था, आपको इसे तैयार कर लेना है अच्छे से। ठीक है, अगर आप इसे तैयार कर लेते हैं तो बहुत ही पॉसिबिलिटीज होती हैं इस क्वेश्चन को पूछे जाने की। ठीक है, तो इसको किसी भी हालत में आपको तैयार ही करना है। उसके बाद में अगर हम बात करें वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम जो है, तो वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का सारा कुछ आपको ज्यादा नहीं तैयार करना है, बस हाँ आपको स्पेक्ट्रम में जो वैद्युत चुंबकीय तरंगे कौन-कौन सी होती हैं उनके आवृत्ति के बढ़ते क्रम में और उनकी तरंगदैर्ध्य के बढ़ते क्रम में आपको उनका क्रम याद कर लेना है। ठीक है, क्योंकि ये अक्सर पूछा जाता है, तो इनका क्रम आप याद कर लीजिएगा कि वैद्युत, वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम में कौन-कौन सी तरंगे हैं, उनका क्रम आप एक बार अपने दिमाग में सेट कर लीजिएगा। ठीक है, इसके बाद में अगर हम बात करें तो आगे आपको क्या तैयार करना है, वैद्युत चुंबकीय तरंगों में वैद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र के जो समीकरण हैं मैंने यहां पर लिख दिए हैं, इतने से ही काम चल जाएगा, आपको ज्यादा समझने पढ़ने की भी आवश्यकता नहीं है। आपको केवल और केवल समीकरण तैयार कर लेना है। वैद्युत क्षेत्र का समीकरण E is equal to E naught sine omega t होता है और चुंबकीय क्षेत्र का समीकरण B is equal to B naught sine omega t minus K x होता है, और यहां भी omega t minus K x होता है। ठीक है, याद रखिएगा यहां पर जो B नाट है वो चुंबकीय क्षेत्र का आयाम है, मतलब चुंबकीय क्षेत्र का शिखर मान है, और E नाट यहां पर वैद्युत क्षेत्र का शिखर मान होता है। अब कभी-कभी चुंबकीय क्षेत्र के शिखर मान और वैद्युत क्षेत्र के शिखर मान के बीच में क्या रिलेशन होता है यह भी पूछ देता है, तो याद रखिएगा C is equal to E naught upon B naught. यहां पर C जो है वो प्रकाश की चाल है निर्वात या वायु में। ठीक है, तो आपको इतना तो पता ही होगा। इसके बाद में एक और मैं इसमें बात बताना चाहूंगा कि चैप्टर नंबर 8 में आपको वैद्युत चुंबकीय तरंगों के गुण और अच्छे से एक बार पढ़ लेने हैं, आपको पता ही होगा लेकिन फिर भी एक बार आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। कम से कम 4 गुण आप लोग अपने दिमाग में इनके सेट कर लीजिएगा। इसके बाद में चैप्टर नंबर 8 में बस इतना ही काफी है। अब चलते हैं चैप्टर नंबर 9। चैप्टर नंबर 9 बच्चा, बहुत बच्चे कहते हैं कि चैप्टर नंबर 9 बहुत बड़ा है क्योंकि पूरा का पूरा रे ऑप्टिक्स है इसमें, ठीक है। लेकिन हम आपको 5 से 6 क्वेश्चन ही इसमें बताएंगे और आप देखेंगे कि आप बहुत आसानी से इसको तैयार कर पाएंगे। आपको ज़्यादा सब कुछ पढ़ने की आवश्यकता ही कहाँ है। मैंने बताया आपको केवल वो टॉपिक्स पढ़ने हैं which are most important और उसके लिए मैं हेल्प कर रहा हूं आपके, ठीक है। तो आपको इसीलिए मैंने बताया चैप्टर नंबर 1 से चैप्टर नंबर 7 तक के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, हर चैप्टर में 5 से 6 क्वेश्चंस मैंने बताए हैं, सिर्फ उनको आप तैयार करिए, आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। आप याद रखिएगा जब आप board Exam देकर के आएंगे, आप क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ सर ने वास्तव में वही क्वेश्चन बताए थे जो बहुत इंपॉर्टेंट थे और आपको उसमें से नाइन्टी, नाइन्टी प्लस परसेंट आपको उसी में से नंबर मिलने वाले हैं जो मैं क्वेश्चन बताने वाला हूं। ओके, तो आप लोग इन क्वेश्चंस को हर हाल में तैयार कर लीजिएगा। और हाँ बच्चा, ये वीडियो जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा क्योंकि हर बच्चे की हेल्प हो सके, ठीक है। तो इसको शेयर जरूर करिएगा, अगर पसंद आए तो इसको लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए है तो भाई कर लो ना। आगे चलते हैं, चैप्टर नंबर 9 के क्वेश्चंस बताते हैं। चैप्टर नंबर 9 में सबसे पहला क्वेश्चन मैंने यहां पर लिखा है, सबसे पहला है गोलीय पृष्ठ पर प्रकाश के अपवर्तन का सूत्र। गोलीय पृष्ठ पर अप-, प्रकाश के अपवर्तन का जो फार्मूला होता है जिसे हम बोलते हैं n upon v minus one upon u is equal to n minus one upon r, ठीक है। तो ये आपको लर्न कर लेना है। यहाँ पर अभी मैं हट जाऊंगा, बाद में फिर आप, अ, ले लेना इसका स्क्रीनशॉट, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इस फॉर्मूले को आपको तैयार कर लेना है, शायद आपको तैयार ही होगा, अगर नहीं तैयार है तब भी कर लीजिए, अगर तैयार है फिर भी रिवीजन तो कर ही लीजिए, ठीक है। इसके बाद में बात करें पतले लेंस के अपवर्तन का सूत्र जो होता है, पतले लेंस के अपवर्तन का सूत्र मतलब one upon F equal to focus दूरी के लिए one upon F equal to n minus one into one upon R one minus one upon R two, जिसे हम लेंस मेकर फार्मूला भी कहते हैं। तो ये आपको अच्छे से तैयार कर लेना है लेंस मेकर फार्मूला। इसके बाद में है संपर्क में रखे पतले लेंसों की संयुक्त फोकस दूरी। दो पतले लेंसों की संयुक्त फोकस दूरी का फार्मूला क्या होता है, one upon F equal to one upon F one plus one upon F two. तो ये फार्मूला भी आपको अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है, क्योंकि ये हम सारे क्वेश्चंस जो बता रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं और ये आपको board Exam में दिखने वाले हैं, ठीक है। तो आप इनको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ये मैं, मैं दावा करता हूं कि अगर आप हमारे बताए हुए सारे क्वेश्चंस तैयार कर लेते हैं तो डेफिनेटली आप बहुत अच्छा स्कोर करने वाले हैं। और मैं ज़्यादा क्वेश्चन भी चैप्टर में नहीं बताता हूं, बहुत कम सेलेक्टेड क्वेश्चन ही मैं आपको बता रहा हूं। सिर्फ इनको आप अगर तैयार कर लेते हैं, कम समय है तो इसलिए मैं आपकी हेल्प कर रहा हूं, ठीक है। चलिए अगले चौथा क्वेश्चन मैं आपको बताऊं तो प्रिज्म पर अपवर्तन का जो फार्मूला होता है n is equal to sine A plus delta M by two upon में साइन ए बाई टू। तो ये डेरिवेशन भी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है मतलब भर का, तो इसको आप तैयार कर लीजिएगा। और इसके पतले लेंस के लिए, पतले प्रिज्म के लिए, अपवर्तन के लिए जो फार्मूला आता है उसको भी आप तैयार कर लीजिएगा, जिसे हम बोलते हैं delta M, delta M is equal to क्या होता है, N minus one into A. Okay, so ये पतले प्रिज्म के लिए विचलन कोण के लिए फार्मूला हो जाता है, ठीक है। तो इसको भी आप एक बार फार्मूला देख लीजिएगा, न्यूमेरिकल इस पर बेस अक्सर कभी-कभी पूछ देता है, तो आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में हमने क्वेश्चन नंबर 5 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 5 में कुछ खास नहीं है, छोटी-छोटी परिभाषाएं हैं जो आपको ऑलरेडी पता ही होंगी, ठीक है। क्या है, जैसे वर्ण विक्षेपण हो गया, इसकी परिभाषा क्या है, तो वर्ण विक्षेपण क्या होता है, जब श्वेत प्रकाश किरण किसी प्रिज्म पर आपतित होती है तो अब वह अपने अवयवी रंगों में विभक्त हो जाती है, इसी को वर्ण विक्षेपण कहते हैं। आपको छोटी-छोटी परिभाषाएं हैं। विचलन कोण क्या होता है, ठीक है, आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच में बने कोण को विचलन कोण कहते हैं, जो प्रिज्म पर गिरती है, ठीक है। तो ये आपकी छोटी-छोटी परिभाषाएं, प्रकाश का प्रकीर्णन क्या होता है आपको पता ही होगा। तो ये छोटी-छोटी परिभाषाएं आपको लर्न कर लेना है। साथ ही साथ में एक और क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं, खगोलीय दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता। खगोलीय दूरदर्शी बच्चा अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, और इसकी आवर्धन क्षमता का जो फार्मूला है m is equal to minus F O upon F E into one plus F E upon D. यहाँ पर एफ ओ होता है अपदृश्यक लेंस की फोकस दूरी, एफ ई होता है नेत्रिका लेंस की फोकस दूरी, ठीक है, या अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी, और डी होता है स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, जिसे हम ह्यूमन आई के लिए 25 सेंटीमीटर मानते हैं, ठीक है। तो ये आपको तैयार करना है और इस पर बेस न्यूमेरिकल भी अक्सर पूछा जाता है भाई, ठीक है। तो बस इतने क्वेश्चन ही हैं, मैंने केवल चैप्टर नंबर 9 में आपको 6 क्वेश्चन बताए हैं, सिर्फ इन पर अगर आप ध्यान दे लेते हैं तो चैप्टर नंबर 9 से आने वाला कोई भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं, ये मेरा वादा है, क्योंकि हम केवल उन्हीं क्वेश्चंस को बताते हैं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसी प्रकार से हर videos को आप देखते रहिए, हम हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको डिस्कस करेंगे, आपके साथ डिस्कस करेंगे, आपको बताएंगे, और आप इनका भरपूर फायदा उठा सकते हैं इनको अच्छे से तैयार करके, ठीक है। और इस वीडियो को भाई जरूर शेयर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, कमेंट अगर करना चाहते हैं, अगर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो रही है तो कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चलो फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में आपको आगे के चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं उनके साथ में, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय। लेकिन इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा और अच्छे से इसकी तैयारी करते रहिए, ठीक है।